हेलो एन असलो अलेकुम आज हम अपनी करेंगे पेंडास की लैब एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इसले कह रहा हूं क्योंकि यह हमारी एक्स्ट्रा इंफ्रमेशन के लिए इसमें कोई मतलब कोई कोई यह वह लैब इसको मैंने कैसे तभी मैंने इसका नाम लगा है पेंडास एक्स्ट्रा ठीक है तो सबसे पहले जो है वह इंपोर्ट कर लेते हैं यह यहां से कॉपी कर लेते हैं क्ट्रूल-C क्ट्रूल-V से और यहां पर हमारा डेटासेट रीट कर लेते हैं वही हमारा टाइटनिक का डेटासेट .csv सही है तो इसकी पांच रॉस देख लेते हैं अब यहां पर हम करने वाले क्या हैं वह मैं बताने बूलिया तो यहां पर हम करने वाले थे हैं अगर रिष्ट कि अगर तो हम से और रिष्ट इंडेक्स इन पैंडास ठीक है तो हम सेड़ रिष्ट इंडेक्स परेंगे यहां तो सबसे पहले सेड इंडेक्स की बात कर लेता है अगले हिंडेक्स क्या होते है कि हमारे डेटा है उसमें कोई भी ज매 कॉल्म को इंडेक्स बनाना तो अगर मैं वस्ता हमी तो डूट ने हैं लेकिन इंडी निपेंडना लंगा इंडेक्स समेशा यूनीख चीज बनती है तो यहां पैसेगर आईडी है तो मैं इसको एक रीड reveal अब मैं ds.head करके देखूंगा तो यहां पर passenger id1 index को ने चुका होगा सही है अच्छा एक और तरीका है अगर मैं this code को hide कर दूं मतलब comment बना दूं सही है तो मैं यहां पर जो है वो directly dataset के अंदर ही read करवा के जो है मैं अपना इंडेक्स को set कर सकता हूं क्या करूंगा सिर्फ एक parameter पास करने इंडेक्स कॉल का ना जो है वो डेटा परामीटर है अब वह आपर डिपेंड करता है कि आप इंडेक्स ले रहे हैं या पूरे कॉलम का नान दे रहे हैं अब मैं यहां पर कॉलम जीरो को बनाना चाहरा हूं तो मैंने क्या कर दिए इंडेक्स कॉल इस एक्वास टू जीरो अब मैं इसको डी स्टार्ट एंड रन आल कर दूंगा कि तब भी जह हो मेरा पैसंजर आइडी कि इंडेक्स बन जाएगा कि इस कोड को आइड के वात तब ही पैसंजर आइडी मेरा इंडेक्स बनके अब यहां पर जाए वह मैंने इंडेक्स पास किया आप जाए वह पूरे कॉलम का नाम दे दें पैसंजर आइडी करके तो एक नॉर्मल सी बात है एक हमने कर दिया है हब है अब डीजेट करता हैं रिजेट करता है और डीज़र करने के लिए सबसे पहले मैं करना जाऊंग बीच बीच मेसे जोड़ना डिटा मोडा रहारा रहा हूं लाइक-ड्या के विस्टर्झट मैं दमद्ड़ शुरूनीफ से उंष 115 कंदर टरियां 3 हो गई, 5 हो गई, 8 हो गई, 10 हो गई, 12 हो गई सही है, तो यह method object is not अच्छा पर लगाना भूल गया था मैं सही, अब ds.het शुरू की 20 रोस मुझे अगर देखनी है तो यहां पर इंडेक्स बीड़ीट में से छूटा हुआ है, तो इससे क्या हुआ है जब यह पूरी पूरी कॉलम्स ड्रॉप हुई है तो इंडेक्स साथ से चेंज हो गए अब मुझे दुबारा इंडेक्स को रिसेट करना है कि मैं चाहता हूं कि सीक्वेंस इंडेक्स है तो मैं क्या करूंगा है आपर डी एस इकोस्टो डी एस डॉट री सेट इंडेक्स और इसका एक परामिटर होता है जब यह कर दूंगा तो यहां पर मेरा इंडेक्स सेट हुआ है रूपी 20 चाहे दर रॉज देख लें सही है स्ट्राइब होác जाते है इंडेक्स और हमारा इंडेक्स तो कभी कभार होते हैं अच्छी कर सकता हो इंचांद अगर वीडियो अची लगी हो तो लासमी सब्सक्राइब करती चाहेँगा आपस झाल झाल